पॉल डिलेट, पॉल डिलेटेट केनेडियन प्रोफेशनल बोडी बिल्डर थे जिन्होंने 1993 के दोरान बोडी बिल्डिंग की दुनिया में कदम रखा था पॉल की लंबाई 6,56 इंच और वजन तक्रीबन 140 किलो था इनके सरीर को देखकर इनकी सरीर के हर एक नॉस को घीना चाह सकता था बोडी बिल्डिंग के इतिहास में बहुत ही कम लोग इनके जैसा फिजिक सासिल कर पाए है मॉर्गनेश्टे, मॉर्गनेश्टे को एक डियल लाइफ जैन्ट कहा जाता है यानि कि असल जिन्दिगी का धान फ्रांसेजेन मॉर्गनेश्टे की लंबाई 6,53 इन्च और वजर्ण 140 किलो है इन्हें आज की तारीक में USA का सबसे बरा बोडी बिल्डर भी माना जाता है मॉर्गन जब सधारन इंसानों के बीश से गुजरते हैं तो लोगों का रियेक्शन कुछ देखने लाइक होता है क्यूंकि सभी इनके विसाय का है सरीर को देखर है रस में पर जाते हैं इनके बाईसेप्स का साइज 25 इंच है अब आप खुबी समझ सकते हैं कि 28 इंच की कमरवाला सधारन इंसानिंग के सामने खारा होका कैसा महसूस करता होगा रिच पियाना रिच पियाना एक अमेरिकन बोडी बिल्डर और एक बिजनेस मैन थे इन्होंने 2003 से 2009 तक के बोडी बिल्लिंग केरियर में मिस्टर केलिफोर्निया और कई किताब जीते रिच का सरीर बेहत भारी भर्खम था ये उन्चु निंदा बोडी बिल्डर में एक थे जिन्होंने स्विकार लिया कि मैं एस्ट्रेड लेता हूं एस्ट्रेड के इस्तेमाल से इनका सरीर भी इनकाय तो बन गया लेकिन उनको इसकी भारी कीमत भी चुकानी परी हाली में 25 अगर्श 2017 में इनका सरीर लेटरिंग में मीत पाया गया खबरों की माने तो इनकी मौत इस्ट्रेड के ओभर्डोज के कारण हुई थी के ग्रीन के ग्रीन एक जीते जागते मोंस्टर है वैसे इनका असली नाम लेसले के ग्रीन है लेकिन इनको बोडी बिल्डिंग की दुनिया में सीर्फ के ग्रीन के नाम से जाना जाता है इनकी लंबाई 5 फीट 6 इंच और वजन लगभग 130 किलो के आसपास है यह जनाब अपने सर पा एक चोती भी रखते हैं जिसके करनुंका लूक और भी घातक दिखता है बता दे कि के एक प्रोफेस्टल बोडी बिल्डर होने के साथ साथ एक प्रोस्टनल टेनर और आर्टीस भी है रोनी कॉलमैन रोनी कल्मेंग बोड़ी बिल्ड के दुनिया में एक ऐसा नाम है जिसके नाम से सब कोई वाक्यव हैं रोनी आठ बार मिश्टर ओलम्पिक का किताब जीख चुके हैं इनके नाम कई तरह के वोईल लिफ्टिंग के रिकोर्ड भी हैं जिनको आज तक कोई भी नहीं तोर पाया रोनी कल्मेंग ने उनिस सोवन ठालबे से दुहजार पास तक प्रोफेशनल बोड़ी बिल्डिंग की और इस दौरान कोई भी बोड़ी बिल्डर रोनी जैसी धासु बोड़ी बिल्डिंग नहीं बना पाया भले ही आज रोनी कल्मेंग रीटायर हो चुके हैं लेकिन अभी इनको बोड़ी बिल्डिंग की दुनिया में एक लीजेंड के नाम से याद किया जाता है तो ये थे दुनिया के पास सबसे बेहत मौसलस वाले बोड़ी बिल्डर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करे और अपने दोस्तों के साथ सेयर करे और साथ ही साथ हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूद